विनती किया। वह श्लोक इस प्रकार से दूसरे अध्याय का सात नंबर का श्लोक। तो पहले से दस में अर्जुन जी किस प्रकार से शरणागत हुए यह बताया जा रहा है और इसी में हम सीखेंगे गुरु की क्या आवश्यकता है। कार्पण्य दोषोपहत स्वभाव पृच्छामि त्वां धर्म सम्मूढ़चेतः यच्छ्रेयस्यान्निश्चितं ब्रूहि तन्मे शिष्यस्तेऽहं शाधि मां त्वां प्रपन्नम। अर्जुन जी बोलते हैं कि हे भगवान, मैं जो है मेरे हृदय में जो दोष है उसके कारण जो स्वभाव है मेरा, उससे मैं बहुत परेशान हूँ, बहुत दुखी हूँ। इसलिए धर्म में भूल गया हूँ, मैं मूर्ख हो गया हूँ, सम्मूढ़ यानी मूर्ख हो गया हूँ, धर्म को भूल गया हूँ और आपकी शरण में आया हूँ। जब व्यक्ति की ऐसी स्थिति हो जाए कि उसकी जिंदगी में दुख ही दुख आ जाए, उसको लगे कि इस दुख से निकलने का मेरे पास कोई तरीका नहीं है। अर्जुन जी परम ज्ञानी व्यक्ति थे, सारे शास्त्र सब मालूम था उनको, अस्त्र शस्त्र सारी विद्याएं मालूम थी, चाहे शास्त्र की हो चाहे शस्त्र की, लेकिन ये सारा ज्ञान उनका आज काम नहीं आ रहा है। ऐसी अवस्था में वो भगवान को शरणागत हो रहे हैं, गुरु के रूप में स्वीकार करते हुए, शिष्यस्ते हम शाधिमाम त्वाम प्रपन्नम, आज मैं आपका शिष्य बनता हूँ और आपकी शरण में आ रहा हूँ, कृपा करके मुझे स्वीकार कीजिए। यत् श्रेय स्यान् निश्चितम ब्रूहि तन्मे, सिर्फ स्वीकार ही मत कीजिए बल्कि जो मेरे लिए श्रेयस्कर हो, यत् श्रेय जो श्रेयस्कर हो, स्यात् निश्चितम, पक्की बात है कि मुझे वही चीज बताए, ब्रूहि तन में वो बात मुझे निश्चित बताएं। यह शिष्य का कर्तव्य होता है। जब जिंदगी में उसको समझ में आता है कि दुख ही दुख है, मैं बहुत प्रयास किया सुखी होने का, लेकिन दुख है कि पीछा छोड़ता नहीं और सुख है कि गले लगता नहीं। ऐसी अवस्था में शिष्य को चाहिए कि गुरु के शरण में जाए और उनसे शरणागत होकर यही बोले कि अब मैं इस संसार से थक गया हूँ लड़ते लड़ते, अब कृपा करके मुझे बताइए मेरे लिए जो श्रेयस्कर चीज है वही बताइए। तो भगवान से श्रेष्ठ गुरु कौन हो, हो सकता है? जब सामने साक्षात अर्जुन जी के साक्षात सामने भगवान Krishna हैं तो उनसे अच्छा गुरु कौन हो सकता है? यहाँ पे अर्जुन जी एकदम मिडिल में है दोनों सेनाओं के, उधर सामने कौरवों की सेना है, इधर पांडवों की सेना है, लेकिन भगवान के पास जाके वो प्रश्न पूछ रहे हैं, अपने गुरु द्रोणाचार्य जी के पास नहीं जा रहे हैं, भीष्म पितामह जी के पास नहीं जा रहे हैं, भगवान श्री Krishna के पास आ रहे हैं। तो भगवान पूछते हैं कि ऐसा क्यों, मेरे पास क्यों आ रहे हो, तुम तो उनके पास जा सकते हो द्रोणाचार्य जी के पास। तो बोलते नहीं, आपके अलावा मेरे इस कष्ट को कोई नहीं हर सकता। वास्तव में अगर भगवान का कोई भक्ति न करे, भगवान के शरण में न जाए, तो उसका कष्ट कभी नष्ट नहीं हो सकता है। और खासकर ऐसे गुरु के शरण में जाए जो कि भगवान को मानता ही नहीं, तब तो पक्का नष्ट नहीं होगा। तो व्यक्ति को अल्टीमेटली भगवान की ही शरण में ले जाना चाहिए, गुरु का यह कर्तव्य है।
अच्छा, यह प्रश्न एक उठता है कि अर्जुन जी के सामने भगवान हैं और जो भगवान के सामने रहता है उसको शोक कैसा, दुख कैसा? ये तो बड़ा अजब बात है। रथ का डिस्टेंस भी ज्यादा नहीं होता, सारथी सामने है, अर्जुन जी जस्ट पीछे हैं, तो कैसे हो सकता है कि इतने कम डिस्टेंस में भगवान हो, व्यक्ति रो रहा हो, दुखी हो, टेंशन में हो? इसका कारण सिर्फ ये है कि मन में जो है उनके Krishna इस समय नहीं बसे थे। भगवान के नजदीक थे शारीरिक दृष्टि से, लेकिन चेतना की दृष्टि से बहुत दूर थे अर्जुन जी। और यही था उनके दुख का कारण, रोने का कारण। कई बार देखा जाता है व्यक्ति भगवान का लगता है कि भक्त है, सब कुछ है, लेकिन फिर भी दुखी रहता है। क्यों? बाह्य दृष्टि से हो सकता है भगवान का भक्त हो, लेकिन आंतरिक दृष्टि से, बाह्य दृष्टि से वो आरती करता हो, पूजा पाठ करता हो, लेकिन आंतरिक दृष्टि से भगवान से जुड़ा नहीं। उसका विचार जो भगवान के विचार से जस्ट उल्टा है। भगवान कह रहे हैं अर्जुन को युद्ध करना है, अर्जुन जी बोलते हैं नहीं, हमको युद्ध नहीं करना है, जस्ट अपोजिट। तो जब इस संसार में ऐसी मानसिकता वाले लोग होते हैं तो भले ही बाह्य दृष्टि से भगवान की पूजा करें, चाहे किसी देवी देवता की, लेकिन डिस्टर्ब रहते हैं, उनको लगता है कि मैं क्या करूं, कौन हेल्प करेगा मेरी। तो इसलिए जो है अर्जुन जी यहाँ पे रो रहे हैं। यहाँ पे फिर आठवें नंबर श्लोक में बोलते हैं कि मुझे इसका कोई साधन ही नहीं दिख रहा। अर्जुन जी देखिए, जितने भी बड़े शत्रु हैं, परंतप हैं अर्जुन जी, अपने शत्रुओं को तपाने वाले हैं, जला देने वाले हैं। वो अब ऐसी बात बोल के बोलते हैं, हे गोविंद, अब मैं युद्ध नहीं करूंगा। चुप हो गए वो। गोविंद क्यों बोले? क्योंकि गोविंद जो हैं इंद्रियों के स्वामी हैं, उनको प्रसन्नता प्रदान कर सकते हैं भगवान Krishna. तो हमारी इंद्रियां जो हैं हमेशा क्षुब्ध रहती हैं, दुखी रहती हैं, संतुष्ट नहीं होती संसार के भोग वासना के बावजूद। वो संतुष्ट कैसे होगी? जब हम गोविंद की शरण में जाएंगे। जब भी किसी प्रकार का दुख हो, हमको गोविंद का शरण लेना चाहिए। तो जब उन्होंने भगवान को, Krishna को, अर्जुन जी ने Krishna को गुरु के रूप में स्वीकार किया, तो भगवान ने उनको एक बहुत ही अच्छा ज्ञान दिया। सबसे पहले तो बहुत प्रेम से डांटे। गुरु का कर्तव्य होता है, कर्तव्य शिष्य को डांटे। तो गुरु जीवन की अनचाही उलझनों से मुक्त होने के लिए हमको गुरु के पास जाना चाहिए। यही गुरु का डेफिनेशन होता है। जब हमारे पास जीवन में समस्याएं हैं, उसका अंत न दिख रहा हो, तो गुरु के पास जाना चाहिए। कैसे है? जैसे समुद्र में व्यक्ति डूब रहा हो तो किस प्रकार वो, अगर कोई बोट दिख जाए तो उसको प्राण आ जाए और उस बोट का शरण लेना चाहेगा। उसी प्रकार से व्यक्ति को भगवान का शरण लेना चाहिए जब उसको और छोर न दिखे। समुद्र में बीच में डूब रहा व्यक्ति, उसको कुछ किनारा ही नहीं दिखता है। तो ये वैसे ही भगवान का आश्रय लेना चाहिए, गुरु का आश्रय लेना चाहिए। बिना गुरु के इस संसार में कोई खुश नहीं रह सकता है, चाहे वो धनवान हो, चाहे कितना भी टैलेंटेड हो। अर्जुन जी जैसा कोई धनवान नहीं था, उनके जैसा कोई टैलेंटेड नहीं था। अभी कल हमने चर्चा किया था, इंद्रियों को बहुत कंट्रोल कर लिया था उन्होंने पूर्ण रूप से।
रंभा जी ने सामने से ऑफ़र किया था कि आप मेरे साथ आनंद भोग कीजिए, लेकिन अर्जुन जी ने मना कर दिया। ऐसा टैलेंटेड व्यक्ति, इतना कंट्रोल्ड व्यक्ति, और तीर तो क्या चलाते थे, इनके जैसा कोई तीरंदाज नहीं था। सबसे बड़े सेनापति महाभारत के उभर के आए, ये आज दुखी हैं। तो व्यक्ति कितना भी मटेरियली टैलेंटेड हो और धनवान हो, शक्तिमान हो, कुछ भी हो, लेकिन अपनी समस्याएँ जब आएँगी तो सॉल्व नहीं कर पाएगा, गुरु के पास जाना पड़ेगा।